बिना ड्राइवर के ही खेत में tractor दौड़ा चला जा रहा है। ये ना तो कोई जादू है और ना ही भ्रम, बल्कि ये है खेती का नया और हाईटेक अंदाज। ये तस्वीरें महाराष्ट्र के अकोला की हैं, जहां नई तकनीक के जरिए बुआई की जा रही है। राजू वरोकर परिवार ने जीपीएस कनेक्टर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हुए बिना ड्राइवर के tractor से अपने खेत में सोयाबीन की बुआई की। German GPS auto pilot sowing system से महाराष्ट्र में पहली बार खेती किए जाने का दावा किया जा रहा है। इस तकनीक में रियल टाइम किनेमेटिक्स यानी आरटीके उपकरण लगाया गया है। इस डिवाइस को खेत में एक तरफ रखना होता है और उसे जीपीएस कनेक्टर के जरिए tractor से जोड़ा जाता है।
सिस्टम जीपीएस पे ऑपरेट होती है, इसको आरटीके बोला जाता है। ये सैटेलाइट जो है कोऑर्डिनेट्स, अपने कोऑर्डिनेट भेजता है अपने tractor को, और tractor यही कोऑर्डिनेट्स एक्सेप्ट करके उसी कोऑर्डिनेट्स को फॉलो करता है। इसके लिए अपने खेत को एक बार बाउंड्री लेनी पड़ती है। बाउंड्री लेने के बाद जब भी आपका tractor बाउंड्री के नज़दीक जाता है तो आपको स्क्रीन के ऊपर दिखता है कि 10 मीटर या 5 मीटर आपका tractor जो है बाउंड्री के नज़दीक पहुंच चुका है। अभी आपको जो है उसको मैनुअल मोड में लेना है, और जैसे ही अपन उसको ऑटो मोड में डालते हैं तो सभी जो कोऑर्डिनेट्स एक जीपीएस दूसरे जीपीएस को भेजता है, उसी के भरोसे सब कुछ काम होता है।
जर्मनी में बने इस डिवाइस के लिए किसानों को 4.5 से 5 लाख रुपए तक खर्च करने पड़ते हैं। ये तकनीक खेती के लिए मजदूरों की कमी की समस्या को दूर करने के लिए भी कारगर साबित हो रही है।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।